How to install the Viper4android on Redmi Note 5 Pro. Hi friends, Siddharth here from technobuzznet. आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है Viper4android जो साउंड मोड होता है उसको कैसे अपने Redmi Note 5 Pro में इंस्टॉल कर सकते हैं। ये जो है MIUI 9 के किसी भी रोम पे काम करेगा, MIUI 9 पे रोम पे होने चाहिए आप, तभी आपके काम करेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं पहले बता देता हूँ, अगर आप लोगों को ये वीडियो पूरा नहीं देखना है तो आप उसको बीच में छोड़ सकते हैं, क्योंकि मैं पहले ही बता रहा हूँ कि इसको अप्लाई करने के लिए आपका फ़ोन रूटेड होना चाहिए, उसका बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए, उसमें कस्टम रिकवरी इंस्टॉल होनी चाहिए और साथ के साथ रूटेड होना चाहिए। तो अब आप लोगों को पता चल गया है कि फ़ोन रूटेड होना चाहिए। तो अब नीचे जाके मुझे गालियाँ मत दीजिएगा कि भैया आप बताते नहीं, मैं हमेशा बताता हूँ कि फ़ोन रूटेड होना चाहिए, क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। लोग बोलते हैं कि नहीं हमें नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, आपने बताया नहीं। मैं शुरू में बता देता हूँ, अगर आपको आपका फ़ोन रूटेड नहीं और नहीं करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को छोड़ सकते हैं इस टाइम पर। तो अब मैं बताता हूँ कि ये मॉड कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं।
Subscribe कीजिए Technobuzznet चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले लेटेस्ट टेक अपडेट्स आपको मिल सकें।
तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार सेटिंग्स में जाके कि हम कौन से वर्जन पे है इसमें। देखिए अबाउट फ़ोन में जाएंगे हम, एंड्रॉयड वर्जन 8.1.0 है जो कि ओरियो का वर्जन है, ये देख पा रहे होंगे आप, ठीक है। और एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल जो है हमारा जो फर्स्ट ऑफ मई का है, और ये M I version 9.5.13.3 version है जो कि लेटेस्ट अपडेट है MIUI 9 का। तो ये हमने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखा है और साथ के साथ Viper4android जो है वो भी हमने इंस्टॉल कर रखा है। उसका आइकन आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये रहा आइकन, ये मैजिक मैनेजर है जिससे पता चलता है हमारा फ़ोन रूटेड है। और रूट चेकर में मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कि हमारा फ़ोन रूटेड है कि नहीं। मैं पहले बता रहा हूँ फ़ोन रूटेड होना चाहिए तभी ये काम करेगा, अदरवाइज काम नहीं करेगा। देखिए वेरीफाई रूट किया मैंने आपके सामने, परमिशन देंगे इसको। Congratulation, root access is properly installed on this device, device Redmi Note 5 Pro, Android version 8.1.0। जब आपका फ़ोन रूटेड होगा तो आपको इस मॉड को इस्तेमाल करने के लिए जो Viper4android है इसको इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ ये एक APK file है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे इसको ओपन करेंगे, एक कुछ ड्राइवर्स इंस्टॉल करने को बोलेगा, आपको ओके कर देना है और वो ड्राइवर जो है इंस्टॉल हो जाएंगे और ये मॉड जो है आपके फ़ोन में काम कर पाएगा। आप साउंड्स को अपने तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं, बेस को बढ़ा सकते हैं, ट्रेबल्स को कम कर सकते हैं, जिस तरीके से आप सेट करना चाहें उस तरीके से कर सकते हैं। देखिए आपको नीचे कुछ आइकन्स दिख रहे होंगे, ये देखिए ये है स्पीकर फ़ोन, यानी कि आपके जो फ़ोन का स्पीकर है उसके मॉड है ये, उसके लिए करते हैं। अगर ब्लूटूथ अटैच करते हैं तो ब्लूटूथ के लिए ये वाला है। अगर आप कोई डॉक स्टेशन यूज़ करते हैं, जैसे कोई USB से प्लग करके, तो उस पर यूज़ करते हैं। अगर हेडफोन यूज़ करते हैं तो हेडफोन की सेटिंग्स यहाँ पे है, ठीक है। अगर आपके पास कोई पहले का इफेक्ट पड़ा है जिसको आप यूज़ करना चाहते हैं तो लोड इफेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई पुराना इफेक्ट क्रिएट कर रखा है, कोई सेटिंग्स क्रिएट कर रखी है किसी और दोस्त से लेके जिसकी सेटिंग्स आपको बहुत अच्छी लगती है, उसके इफेक्ट अच्छे लगते हैं, तो आप उसको लोड इफेक्ट कर सकते हैं, अपना इफेक्ट को सेव कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो भी इसमें मॉड्स वगैरह करना चाहें कर सकते हैं, जो भी इसकी कॉन्फ़िगरेशन है इसको चेंज कर सकते हैं, साउंड्स को, बेस वगैरह को, जो भी आप कम नीचे करना चाहें उस तरीके से अपने हिसाब से म्यूजिक को जो प्ले करते हैं उसमें अच्छी साउंड पा सकते हैं, जो कि हमारा डिफॉल्ट म्यूजिक जो साउंड होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती है। तो आप इस मॉड के through Viper4android FX के थ्रू उसको एडजस्ट कर सकते हैं और सेटिंग्स को ठीक कर सकते हैं। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, इसको फ़ोन रूटेड चाहिए। और एक चीज़ और बता देता हूँ कि जो आप बोलेंगे डॉल्बी क्यों नहीं किया, देखिए डॉल्बी जो है MIUI 9 पे अभी काम नहीं कर रहा है। मैंने जितने भी ट्राई किए सब में बूट लोडर फ़ोन मोड पे अटक जा रहा है फ़ोन, या फ़ोन जो है बूट नहीं हो रहा है। तो मैंने लास्ट में जाके ViperForAndroid किया तो जाके ये काम किया है। दोनों जो है मॉड जो होते हैं डॉल्बी और ViperForAndroid, ये रूटेड फ़ोन में ही चलते हैं। अगर आपका फ़ोन रूटेड नहीं है तो ये कोई भी एप्लीकेशन काम नहीं करेगी। तो अब इस एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल करना होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको एक फाइल सेव करनी है, मैं फाइल मैनेजर में दिखा देता हूँ। ये वो फाइल है, इस पर कुछ ऐसा नाम लिखा है, बट जो मैं आपको फाइल दूंगा उसके ऊपर Viper4android लिखा होगा, APK file. आपको बस इसको एक बार टैप करना है और इंस्टॉल कर लेना है एक बार ऐसे। मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ, मैं फिर भी आपको इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। देखिए इंस्टॉल हो जाएगा, उसका सीधा क्या है, आपने ओपन कर देना। ओपन करते ही ऐप जो है आपके फ़ोन में अपना आप चलना शुरू कर देगा। तो इस तरीके से आप आसानी से Viper4android को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर से बता रहा हूँ, फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक्ड होना चाहिए, उसमें TWRP custom recovery install होनी चाहिए और साथ ही साथ मैजिक्स मैनेजर इंस्टॉल होना चाहिए जो कि आपके फ़ोन को रूट करता है। तो ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर आपको पता नहीं है कि आपके फ़ोन को कैसे रूट करना है, उसमें कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करनी है, तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो आपको वहाँ मिल जाएगा जहाँ से आप अपने Redmi Note 5 Pro, Pro को रूट कर सकते हैं और उसमें कस्टम TWRP recovery install कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको फिर से बताता हूँ। देखिए अनलॉक बूट लोडर जो होता है उसका मतलब ये नहीं होता कि आपका फ़ोन जो है रूटेड हो गया। अनलॉक बूट लोडर का मतलब होता है कि आपने जो मैन्युफैक्चरर ने आपको एक फ़ोन के अंदर बांध रखा था कि फ़ोन में आप कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते, आप उससे बाहर आ गए हैं, अब आप कुछ भी अपने फ़ोन में कर सकते हैं। वो तो हो गया अनलॉक बूट लोडर। सेकंड क्या होता है, कस्टम TWRP recovery. आपके फ़ोन में स्टॉक रिकवरी होती है जिससे आप कोई भी फाइल को फ्लैश नहीं कर सकते क्योंकि आपको कंपनी परमिशन नहीं देती कोई थर्ड पार्टी फाइल को फ्लैश करने के लिए। तो उसके लिए आपको कस्टम रिकवरी चाहिए होती है, वो होती है TWRP recovery. अब फ़ोन को रूट करने के लिए चाहिए होता है कोई रूट मैनेजर। दो तरीके के रूट मैनेजर होते हैं, सुपर SU और मैजिक्स मैनेजर। हम मैजिक्स मैनेजर को इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि काफ़ी यूजफुल है और उसमें काफ़ी सारे मॉडल्स आपको मिल जाते हैं। तो ये कुछ बातें थी जो आपको समझ में आनी चाहिए हमेशा। काफ़ी लोग बोलते हैं अनलॉक करने से ये हो जाता है। देखो अनलॉक करने से वारंटी चली जाती है, वो मैं मानता हूँ, मगर उसमें कोई दिक्कत नहीं है बॉस। जब भी आपको लगेगा आपको सर्विस सेंटर जाना है, आप फिर से उसको लॉक कर लो, क्या दिक्कत है। 15 मिनट में लॉक हो जाता है फ़ोन। अनलॉकिंग करने में थोड़ा टाइम लगता है, परमिशन लेने में, बस लॉक करने में क्या 15 मिनट में आप फिर से इसको लॉक कर सकते हैं। तो सिंपल। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी चार इस बातें समझ में आ गई होंगी। प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। जाते जाते तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।